हाँ जी देखिएगा, बात करते हैं आपके न्यूमेरिकल्स के ऊपर। कल आपका एग्जाम है, तो न्यूमेरिकल्स में आप सबसे पहले अपने कॉस्ट के न्यूमेरिकल को तैयार कीजिएगा, क्योंकि कॉस्ट के न्यूमेरिकल से पॉसिबिलिटीज हैं कि आपके पास में चीजें आएंगी पेपर में। हमने कॉस्ट के न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस पहले भी हमने अच्छे से जब कॉस्ट का चैप्टर चल रहा था तो उसमें हमने प्रैक्टिस की, की है। आज थोड़े से कुछ ब्लैंक वाले क्वेश्चंस को और देखेंगे इसमें। तो चलिए पहले कॉस्ट को हम करते हैं, कुछ ब्लैंक वाले क्वेश्चंस जो हैं कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लीजिए, क्या पता पेपर में ऐसा आ जाए, बट चांसेस हैं कि नॉर्मल क्वेश्चन ही आएगा, साधारण सवाल ही आएगा, लेकिन अगर ऐसा आ जाए तो उसको कैसे हैंडल करेंगे, टैकल करेंगे। आपके सामने क्वेश्चन ये रहा है स्क्रीन पर। जल्दी से आप जो है, जल्दी से आप जो है इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। सॉल्व करने के बाद आप बताएं कि आपका कितने बच्चों का हो गया, फिर मैं इसको सॉल्व करवाता हूं, ठीक है। हाँ जी देखिए जरा यहाँ पर आउटपुट की अगर मैं बात करूं यहाँ पर क्वांटिटी की, तो सबसे पहले मेरे पास में आउटपुट जीरो टू सिक्स है, zero one two three four five and six. और यहां पर अगर मैं बात करता हूं यहां पर आपके टीसी की, टोटल कॉस्ट की, तो टोटल कॉस्ट मेरे पास में क्या है इन रुपीस में fifty dash hundred dash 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 and dash. उसके बाद मैं एवरेज कॉस्ट की बात करता हूं। एवरेज कॉस्ट क्या है मेरे पास में रुपीस में डैश डैश। एवरेज कॉस्ट के बारे में कोई भी जानकारी मेरे पास में नहीं है। और मेरे पास में मार्जिनल कॉस्ट क्या है, मार्जिनल कॉस्ट आपके पास में है dash twenty and dash fifty one and fifty six. बेटा आप ध्यान रखिएगा, इसकी थ्योरी जिस बच्चे को बहुत अच्छे से आती है वही न्यूमेरिकल कर सकता है, बिना थ्योरी इसको समझे इसके न्यूमेरिकल को कोई अटेम्प्ट नहीं कर पाएगा, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, तो उन बच्चों को समझ में नहीं आएगा। आईसीसी नहीं होता बेटा, पीसीसी होता है in the case of normal goods. देखिए जरा, आपके पास में कभी भी क्वेश्चन में अगर आपकी क्वांटिटी जीरो से स्टार्ट हो तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो टीसी होगा वही आपका क्या होगा, टीएफसी होगा। लेकिन एक बात का आप हमेशा ध्यान रखिए कि अगर आपके क्वेश्चन में टीसी टोटल कॉस्ट है तो वैसे तो कई बार इसके बिना भी सॉल्व हो जाएगा सवाल, ऐसी बात नहीं है, लेकिन आपके लिए आसान रहेगा, कन्वीनियंट रहेगा कि जब टीसी है तो टीएफसी और टीवीसी भी आपके पास में होना चाहिए। क्लियर है? आपके पास में जो है, अ, टीएफसी और आपके पास में टीवीसी, ये दोनों आपके पास में होना चाहिए टोटल कॉस्ट अगर है तो। ये कॉलम आप बना लो, अगर नहीं है तो आसान रहेगा सॉल्यूशन करना थोड़ा। और कभी भी जब क्वांटिटी जीरो से स्टार्ट हो तो बस एक हिंट आपको मिल जाता है कि जो टोटल कॉस्ट है वही आपका टीएफसी है। इस बात का ध्यान रखिएगा। क्लियर है? जब भी जीरो से स्टार्ट हो तो आपको ये, हम हमेशा कैसे करते हैं कॉस्ट के numerical को, या तो आपकी क्वांटिटी जीरो से स्टार्ट होगी तो यहां पर क्या आपको क्लू मिलेगा कि जो आपका टोटल कॉस्ट है वही आपका टोटल फिक्स कॉस्ट है। या तो आपकी क्वांटिटी एक से स्टार्ट होगी तो यहां पर क्या आपको हिंट मिलेगा, जो टीवीसी है वही एमसी है, या फिर जो एमसी है वही क्या है, टीवीसी है। तो आपका या तो जीरो से स्टार्ट होगा तो एक से स्टार्ट होगा, और सवाल में हिंट आपको यहीं पे मिल जाता है। क्लियर है? तो सबसे पहली बात ऐसे numerical को सॉल्व करने की बात तो आपके दिमाग में ये रहनी चाहिए। दूसरी बात, आप टी, टी एफ सी को आप पूरा का पूरा कंप्लीट आप उसको सबसे पहले आप फिल कर लें। क्लियर है जी? तीसरी बात, आप वन रो को कंप्लीट जब तक नहीं कर लेते तो, तो सेकंड रो पे मत आना, रो वाइज आप सॉल्व करते चले जाओ उसको, बीच बीच में सॉल्व मत करना। ये कुछ बातों का ध्यान रखना है, कुछ डिसिप्लिन में रहना है, तो आपका क्वेश्चन जो है हंड्रेड परसेंट सही होगा। अब जैसे यही सवाल है आपके पास में, तो सबसे पहले मुझे जो हिंट मिला जीरो पे, जो मैं टीसी को क्या बोलूंगा, टीएफसी, और जब टीएफसी एक बार आ गया तो वो हर लेवल पर आउटपुट के वो सेम ही रहेगा आपका, ये fifty, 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 fifty and fifty रहेगा। दो काम हो जाने के बाद आप सबसे पहले अपने फर्स्ट रो को सॉल्व करें। जब पूरा फर्स्ट रो सॉल्व हो जाएगा तब आप सेकंड रो पर आएंगे, ऐसे नहीं बीच बीच में से फिल कर रहे हो, वहां पर आपका टाइम भी लग जाएगा, गलती होने की पॉसिबिलिटीज भी है। तो सबसे पहले फर्स्ट रो आप जब फिल करेंगे तो क्या निकालना है, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस बात को देना है कि क्या आपको जो है गिवन है। तो क्या गिवन है, टोटल कॉस्ट गिवन है, तो एवरेज कॉस्ट आप कैसे निकालोगे। खैर जीरो आउटपुट लेवल पर आपके पास में चाहे एवरेज हो या मार्जिनल हो, किसी भी चीज का वो नॉट डिफाइंड होता है हमेशा। तो यहां पर आपका ये नॉट डिफाइंड है, ठीक है। अब उसके बाद आप देखेंगे वन पर आपको क्या फाइंड करना है, उस पर विचार नहीं करना है, विचार उस पर कीजिए आपको क्या गिवन है। मार्जिनल कॉस्ट गिवन है, तो मार्जिनल अब आपके पास में टीवीसी का जीरो होता है। आपको पता है फर्स्ट यूनिट पे जो मार्जिनल कॉस्ट होता है वही क्या होता है, ये बात बताया मैंने, वो टीवीसी होता है। तो टीवीसी कितना है मेरे पास में, बीस। अब टीएफसी टीवीसी मिल करके मेरे को क्या बना देगा, टीसी बना देगा, है ना। जो चीजें हैं उसको देखिए। और एसी के लिए टीसी से निकाल सकता हूं मैं सत्तर। तो देखिए मैंने इसको भी कंप्लीट कर दिया, तो मैं रो वाइज कंप्लीट करता हुआ चल रहा हूं। अब मैं इस पर फोकस कर रहा हूं, क्या फाइंड करना है इस पे विचार करने से बेहतर है कि क्या दिया हुआ है उस पर विचार किया जाए। तो टोटल कॉस्ट दिया हुआ है और टोटल फिक्स कॉस्ट दिया हुआ है, तो टोटल कॉस्ट में से फिक्स वाला मैं माइनस कर दूंगा तो बाकी जो कॉस्ट है वो वेरिएबल वाला होगा। क्लियर है। अब मुझे यहाँ पर क्या निकालना है, एवरेज कॉस्ट। तो टोटल कॉस्ट को क्वांटिटी से डिवाइड कर दूंगा, एवरेज कॉस्ट। और क्या निकालना है, मार्जिनल कॉस्ट। तो marginal cost change in TC बोल सकते हो या चेंज इन टीवीसी बोल सकते हो, किसी भी बोल सकते हो। तो चाहे आप टीसी से निकाल लो तो कितना आपके पास में चेंज आया, आपका 30 का चेंज आया। तो आपके पास में क्या है, मार्जिनल कॉस्ट है। अब देखिएगा क्या निकालना है, उससे ज्यादा जरूरी क्या है, क्या गिवन है हमारे पास में, क्या गिवन है, क्या बनी, ये क्या है, ये हमारा है मार्जिनल कॉस्ट। इसका मतलब क्या होता है, थर्ड यूनिट पे मार्जिनल कॉस्ट 51 है। इसका मतलब ये हुआ कि तीसरी इकाई को बनाने में, थर्ड यूनिट को प्रोड्यूस करने में, उसके प्रोडक्शन में जो है 51 रुपीस का कॉस्ट आया थर्ड यूनिट पर। और मार्जिनल कॉस्ट से आप जो है टीवीसी बनाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि टीवीसी होता है टोटल वेरिएबल कॉस्ट या टोटल मार्जिनल कॉस्ट आप बोल सकते हो उसको। तो टीवीसी बता रहा है कि अब तक दो यूनिट के प्रोडक्शन पे 50 रुपए का टोटल खर्चा आ चुका है, दो यूनिट पे टोटल खर्चा। और एमसी बता रहा है कि तीसरे वाले पर अभी इक्यावन का खर्चा आया। तो टीवीसी पूछ रहा है कि तीनों पर कितना खर्चा आया, जब दो पर 50 और तीसरे पे इक्यावन का, तो तीनों पे मिलाकर के 101 का खर्चा आया। अब मेरे पास टोटल फिक्स कॉस्ट है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट है, तो यहां से मैं टीसी निकाल दूंगा आपके पास में, क्या मेरे पास में है 151। क्लियर है। अब एवरेज कॉस्ट के लिए 3 से डिवाइड करूंगा, तीन बचे पंद्रह, एक नहीं आ रहा जीरो, और सॉल्व करेंगे तीन तिया नौ। इसी तरीके से यहां पर मेरे पास में क्या गिवन है 56, मतलब कि तीन इकाई तक कुल खर्चा 101 रुपए आ चुका है वेरिएबल कॉस्ट, और चौथी इकाई पर 56 का खर्चा आया, तो मतलब कि 157 अभी तक का मेरा क्या है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। टोटल कॉस्ट कितना बन जाएगा, वेरिएबल प्लस में मेरे पास है फिक्स कॉस्ट, तो 207 मेरे पास में टोटल कॉस्ट बन जाएगा। और यहाँ पर एवरेज कॉस्ट डिवाइड करेंगे चार पंचे बीस, चार एकम चार, चार सत्तर अट्ठाईस, चार पंचे बीस। क्लियर है जी। इसी तरीके से यहाँ पर मेरे पास है फिर मार्जिनल कॉस्ट है, तो 150 में अगर मैं 60 ऐड करूंगा 210, 217 मेरे पास में आ गया टोटल वेरिएबल कॉस्ट। और यहाँ पर मेरे पास में 267 टोटल कॉस्ट आ गया, 260, 250, 260, 267 आ गया। सॉल्व करेंगे तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, वन फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू फाइव फोर जा ट्वेंटी। क्लियर है। और सिमिलर ऐसे ही चलेगा कि छठे यूनिट पे 70 का खर्चा आया है मेरे पास में, तो अब तक मेरे 217 का खर्चा टोटल वेरिएबल कॉस्ट आ चुका है। और जो अभी भी बनाया है मार्जिन का मतलब जो अभी रिसेंट में जो अभी ये वाला जो प्रोड्यूस करा है उसमें 70 खर्चा है, तो कितना है 287। और यहाँ पर मतलब कि 200 आप 90 में अगर आप 50 जोड़ दोगे तो 340 पर 3 माइनस कर दोगे तो 337, तो टोटल कॉस्ट कितना है आपका 337। और यहाँ सॉल्व करेंगे तो छह पंचे तीस, छह छह छत्तीस और एक बटा छह तो छह एकम छह। तो ये कुछ इस तरीके से आपने अपने टेबल को पूरा कंप्लीट कर लिया है। क्लियर है जी, समझे सर। एसी 70 कैसे आएगा, वह पूछ रहे हैं ए सत्तर कैसे आएगा। एसी देखिए बेसिक सी चीजें हैं कि आपका एसी का फॉर्मूला क्या होता है, total cost divided by quantity. ये सब ऐसा नहीं कि मैं एकदम से इतना हैवी क्वेश्चन करवा रहा हूं या फिर क्वेश्चन हैवी, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब मैंने आपको, अ, कॉस्ट के चैप्टर जब मैंने स्टार्ट करा था तो कॉस्ट के चैप्टर में मैंने जो है सबसे पहले बताया था कि टीएफसी क्या होता है, कुछ एग्जाम्पल्स लिए थे, ग्राफ बनाया था, फॉर्मूला लिखा था, तो हर एक चीज को पढ़ाते हुए हम आगे बढ़े हैं। तो अब ये कितने बच्चों ने सही करा है मुझे ये बता दीजिए जरा कमेंट सेक्शन में।
अगर आपने इन क्वेश्चन को कर लिया तो बाकी तो फिर आपके लिए चीजें आसानी रहने वाली हैं। जैसे ये क्वेश्चन है आपके पास में, करो एक लास्ट क्वेश्चन कर लो। लो जी, एक क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर है। अभी सब पे आऊंगा वन बाय वन कर, कर। हाँ जी देखिएगा, इस क्वेश्चन में वही ट्रिक अप्लाई कीजिए, एक से स्टार्ट हुआ तो मेरे पास में जो हिंट है, जो क्लू है वो है टीएफसी, टीवीसी और एमसी इक्वल होगा। पहली बात तो ये। अब यहां पर आप देखेंगे कि क्या गिवन है, एक टीएफसी गिवन है, एक टीवीसी गिवन है, तो यहां से मैं टीसी बना सकता हूं जो कि क्या होगा 60, कि दोनों का सम क्या होता है टीसी होता है। और जिस चीज का आप एवरेज निकाल रहे हैं उसी के टोटल से निकलेगा। अगर आप एवरेज फिक्स कॉस्ट का निकाल रहे हैं तो फिर फिक्स कॉस्ट के टोटल से निकलेगा। तो फिक्स कॉस्ट का टोटल ये रहा और आप एक से क्वांटिटी से डिवाइड कर दीजिएगा, आपके पास में 10 आ गया। और इसी तरीके से आपके पास में एवरेज निकाल रहे हैं वेरिएबल कॉस्ट का, तो ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट से निकलेगा, तो इसको क्वांटिटी से डिवाइड कर देंगे तो 50। और अगर आप एवरेज कॉस्ट निकाल रहे हैं तो एवरेज कॉस्ट या फिर एवरेज टोटल कॉस्ट बात एक ही होती है। क्लियर है? तो आपका टोटल कॉस्ट से आप करेंगे तो ये आपके पास है 60। तो फर्स्ट कॉलम जब आपने पूरा फिल कर दिया तभी आप सेकंड कॉलम पर आइए। और एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर आपके पास में टीएफसी अगर आपको पता लग गया है तो टीएफसी सबसे पहले तो आप भर दीजिए, इससे आपके लिए चीजें आगे चल के आसानी ही होंगी। क्लियर है? अब आगे देखिएगा क्या गिवन है आपके पास में, एक तो एमसी गिवन है, तो आप एमसी गिवन है तो आपको पता है कि फर्स्ट यूनिट पर 50 का खर्चा आया और सेकंड वाले एमसी बताता है कि एक सिंगल यूनिट, एक यूनिट पर कितने का कॉस्ट आ रहा है। अभी जो रिसेंट में जिसका प्रोडक्शन हुआ है उस पर कितना खर्चा है, पिछला कितना आ चुका है, उससे इसका कोई लेना देना नहीं होता है। तो यहां पर मेरे पास में एमसी है 30 तो यहाँ पर मतलब जो सेकंड यूनिट का प्रोडक्शन करा उस पर तीस का खर्चा आया और पहले पे पचास का खर्चा आया। तो टीवीसी बताता है कि अब तक जितने भी यूनिट का प्रोडक्शन करा उन सब पर कितना खर्चा आता है। तो ये, ये पूछ रहा है कि दोनों पर कितना खर्चा आएगा, ये बता रहा है दूसरे पर इतना खर्चा आएगा, तो पहले पचास दूसरे पर इतना, दोनों पर कितना खर्चा आएगा आपका अस्सी का खर्चा आएगा। टीसी आपका होता है टीएफसी और टीवीसी का सम होता है, तो टीसी हो गया। और एएफसी आपका दस डिवाइडेड बाय दो करोगे आपके पास में पांच आ गया। और आपके पास में एवीसी, तो टीवीसी आप डिवाइड करेंगे आपके पास में फोर्टी आ गया ना, एसी तो टीसी डिवाइडेड बाय टू करेंगे आपके पास में फोर्टी फाइव आ गया। क्लियर है। अब नेक्स्ट देखेंगे आप, तो यहां पर भी आपके पास में एवीसी है। एवरेज गिवन होने का मतलब क्या होता है कि सबके हिस्से में इतना, ईच की शेयरिंग में इतना इतना आ चुका है एवरेज। तो यहां पर एवरेज वेरिएबल कॉस्ट है, तो इसका मतलब है कि सभी के हिस्से में जो वेरिएबल कॉस्ट आया वो चालीस चालीस आया है। तो तीन यूनिट है और सबके हिस्से में चालीस चालीस वेरिएबल कॉस्ट आया है, तो फिर टोटल वेरिएबल कॉस्ट तीनों का होगा कितना। अगर आप एवरेज को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फिर उसी का टोटल बन जाता है आपका। तो एवरेज कॉस्ट की क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसी का टोटल, तो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो वेरिएबल कॉस्ट पर टोटल बन जाएगा, टोटल वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगा आपके पास में, आपके पास चालीस से एक सौ बीस। और अब आपके पास में फिक्स कॉस्ट है, वेरिएबल कॉस्ट है, टोटल कॉस्ट आप निकाल लेंगे एक सौ तीस। और मार्जिनल कॉस्ट मतलब कि अभी जो रिसेंट में यूनिट का प्रोडक्शन करा उस पर कितना खर्चा आया, ये तो एडिशन चाहे आप टीवीसी में देख लें चाहे आप एमसी देख लें, कहीं से भी आप ले सकते हैं चालीस। और एएफसी, अब आपको फिक्स कॉस्ट को आपका एवरेज निकालना है तो टोटल फिक्स कॉस्ट से आप करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री थ्री। और इसी तरीके से आपके पास में एसी, तो टीसी एक सौ तीस डिवाइडेड बाय तीन, तो तीन चौक बारह, एक तीन तीन नौ और एक तीन तीन नौ आपके पास में ही रहेगा। अब यहां पर अगर आप देखें टीसी है और आपके पास में टीएफसी है, कुल खर्चा इतना आया और उसमें से फिक्स वाला इतना है, तो वेरिएबल वाला दो सौ साठ है। क्लियर है। और आपको एमसी आप चेंज इन आप कहीं से भी निकाल लें, इसमें से चाहे आप इसमें से सत्तर और आप सत्तर एक सौ चालीस। और इसके बाद आपके पास में एवरेज फिक्स कॉस्ट, तो दस को चार से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा आपके पास में two point five. And average variable cost, तो दो, दो सौ साठ को चार से डिवाइड करेंगे, चार छह चौबीस, चार पंचे बीस। और आपके पास में एवरेज कॉस्ट, तो टोटल कॉस्ट को डिवाइड दो सौ सत्तर को चार से डिवाइड करेंगे तो आपके पास में चार छह चौबीस तीन, चार सत्तर अट्ठाईस, दो चार पंचे बीस। क्लियर है। अब आपके पास में क्या है, यहाँ पर आपके पास पे जो है, अ, दस है और एसी आपके पास में कितना है, सत्तर है आपके पास में। तो अब आप देखिएगा एसी, अब एवरेज कॉस्ट है तो आप एवरेज कभी भी गिवन हो तो उसकी क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर दो, तीन सौ पचास उसी का टोटल आएगा तीन सौ पचास। अब आपको पता है फिक्स कॉस्ट, आपको पता है टोटल कॉस्ट, माइनस कर दोगे तो वेरिएबल आपके पास आ जाएगा तीन सौ चालीस। क्लियर है। और मार्जिनल कॉस्ट आपके कितना एडिशन हुआ, एक तो चालीस और चालीस अस्सी का एडिशन हुआ आपके पास में। और यहाँ पर आपका एवरेज फिक्स कॉस्ट तो आप पांच से डिवाइड करेंगे दो, और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो आपके पास में पांच से डिवाइड करेंगे तो पांच चिक तीस और आपके पास में चार पांच अट्ठे चालीस। तो बच्चे ये आपने पूरी आसानी से इसको सॉल्व कर लिया बिना किसी फॉर्मूले को लिखे समझे। सर आवाज नहीं आ रही है, देख लेते हैं जी। हेलो, नहीं आवाज तो आ रही है।
क्लियर है जी? तो अब कॉस्ट के ऊपर क्वेश्चंस, इतने क्वेश्चंस पहले भी प्रैक्टिस हो चुके हैं, अभी भी हो गए, वो सफिशिएंट रहा आपका, ठीक है। एक कॉस्ट का numerical, एक मैं अब ईडी में एक numerical ले रहा हूं इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का। सर टीवीसी 260 कैसे आया, देख लेते हैं एक बार क्या पूछ रहे हैं आप। टीवीसी 260 कैसे आया यहाँ पर पूछ रहे हैं ना। तो मेरे पास में टोटल कॉस्ट 270 है। टोटल कॉस्ट किससे बनता है? Total fix cost, total variable cost. 270 में से 10 तो मेरे पास में फिक्स वाला कॉस्ट है, तो बाकी जो 260 कॉस्ट है वो कौन सा कॉस्ट होगा? वो वेरिएबल कॉस्ट ही होगा। आप लोग, आपने क्लासेस बाय करी हैं उसके बाद भी आप लोगों ने वीडियोस नहीं देखी, बताइए, ये तो बड़ी गलत बात है। चलिए बच्चे numerical देख लेते हैं डिमांड का एक। देखिए suppose Q equals to 10p minus 40 be the supply function, find out the price elasticity of supply at price of 12 rupees. Price आपको दिया हुआ है 2 रुपए और फाइंड क्या करना है आपको, प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई। चलिए पहले आप ट्राई कर लीजिए इसको। देखिए, देखिए बच्चे, आप प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई के बारे में बात कर रहे हैं। प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई की अगर हम बात करें तो जैसे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पढ़ा था वैसे ही पढ़ेंगे आप, बस यहाँ पर ईडी की जगह ईएस हो जाता है और नेगेटिव का कोई रोल नहीं होता। Delta Q by delta P मतलब जो क्वांटिटी में चेंज आया with respect to price, price में जो चेंज आया और into original price and original quantity, same formula रहता है। अब मेरे पास में अगर मैं बात सॉल्व, यहाँ से मैं सॉल्व करना स्टार्ट कर, कर चुका हूँ इसको।
मेरे पास में जो है एक, अ, सप्लाई फंक्शन की क्वांटिटी मुझे गिवन है, quantity equals to ten P minus forty. तो मतलब बस पी की जगह पर मुझे क्या करना है, प्राइस की वैल्यू रिप्लेस कर देना है, तो क्वांटिटी निकाल लूंगा मैं टेन और पी की जगह पर क्या रख दूंगा मैं, प्राइस। प्राइस क्या है, पी की वैल्यू क्या है, बारह, तो बस मुझे बारह रख देना है और माइनस चालीस। सॉल्व करेंगे यहाँ पर मेरे पास में क्या आया, एक सौ बीस माइनस चालीस, तो मेरे पास में आया अस्सी। तो मेरे पास में क्वांटिटी भी आ गया। तो मेरे पास क्या क्या चीज इस समय अवेलेबल है, एक तो प्राइस मेरे पास में अवेलेबल, ओरिजिनल प्राइस क्या है बारह, एक मेरे पास में क्वांटिटी भी अवेलेबल है, वो क्या है मेरे पास में, अ, अस्सी, अस्सी यूनिट। दो बातें मुझे अभी तक हासिल हो चुकी हैं। अब यहां पर एक फंक्शन जो आपको दिया हुआ है, जैसे क्यू, क्यू इक्वल्स टू दिया हुआ है आपके पास में फोर्टी। तो यहां पर क्या करना है, आपको डेरिवेटिव लेना है, डिफरेंशिएशन करना है, डिफरेंशिएशन करना है आपको, जो कि आपका डिफरेंशिएशन आपने अपने अकेडमिक विद मैथ्स में जब आपने पढ़ा होगा डिफरेंशिएशन सीखा होगा। यहाँ पर डिफरेंशिएशन मैं आपको अलग से बिल्कुल डिफरेंट सिखा नहीं सकता हूँ, बट आपको डिफरेंशिएशन करना है। डिफरेंशिएशन आपको कैसे करोगे, जब डिफरेंशिएशन करोगे आप डेल्टा क्यू, क्यू है और ये पी है, तो delta Q by delta P हो जाता है ये करने के बाद, और कांस्टेंट वैल्यू जीरो हो जाती है, और कोएफिशिएंट जो होता है, कोई वेरिएबल कोएफिशिएंट होता है वो हट जाता है, सिर्फ वेरिएबल के साथ वाला कांस्टेंट रह जाता है। तो आपके पास में सिर्फ दस रह जाएगा डिफरेंशिएशन करने के बाद। कभी भी किसी भी इक्वेशन का डिफरेंशिएशन करोगे तो जो सिर्फ नंबर नंबर है, कांस्टेंट नंबर है, वो जीरो हो गया, और आपके पास में जो कोएफिशिएंट होता है वो कोएफिशिएंट वाला नंबर रह जाता है। तो अब आपके पास में क्या-क्या चीज है, क्या आपके पास में आप अपने फॉर्मूले पे देखिए, क्या delta Q by delta P है, क्या आपके पास में पी एंड क्यू है, है। कैसे सॉल्व करेंगे जरा देखिएगा। Delta Q by delta P, तो क्या है आपके पास में, delta Q by delta P into P by Q, तो delta Q by delta P की वैल्यू डायरेक्ट रख दोगे दस इंटू प्राइस, प्राइस क्या आपके पास में बारह और क्वांटिटी क्या आपके पास में अस्सी। क्लियर है? सॉल्व करेंगे आप तो आपके पास में चार तिया बारह, चार दूनी आठ, और आप सॉल्व करोगे वन पॉइंट फाइव आपका इलास्टिसिटी ऑफ सप्लाई आ गया। ये पॉजिटिव रहता है हमेशा, समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? क्लियर है? यहां पर एक क्वेश्चन मुझसे पूछा गया है, एक क्वेश्चन पूछा गया मेरे पास में, price of X, price of X nine eight seven six five, nine eight seven six five and quantity of X equals to zero two hundred zero two hundred, three hundred, four hundred, three hundred, four hundred and four fifty. Clear है? और पॉइंट्स कुछ गिवन है मेरे पास में, कुछ पॉइंट गिवन है, वो है A B C D E, A B C D और ई। कितने बच्चों को पीछे न्यूमेरिकल में दिक्कत आई है बताइए जरा, पीछे न्यूमेरिकल, क्योंकि इसमें तो ये पूरा का पूरा मैं पहले बता चुका था, बस इस बार आपको हिंट देना था कि प्राइस मुझे गिवन है और प्राइस की वैल्यू रख दूँगा अगर मैं पी की जगह पर, जैसे मैंने यहाँ पर रखा पी की जगह पर प्राइस का रख दिया तो मेरे पास क्वांटिटी भी आ गई, दो चीजें मेरे पास में आ चुकी हैं। अब मैंने आपको बताया कि बस इसका डिफरेंशिएशन करते हैं तो delta Q by delta P की वैल्यू आ जाएगी, वो भी क्या वैल्यू आएगी, ये आपका जीरो हो जाएगा, ये पी आपका हट जाएगा, सिर्फ ये कांस्टेंट वाला नंबर ही delta Q by delta P की वैल्यू आ जाएगी। फॉर्मूला आपका ये कहता है। अब इस फॉर्मूले में delta Q by delta P की वैल्यू आपके पास में क्या है, दस है, प्राइस की वैल्यू क्या है आपके पास में बारह है, क्वांटिटी की वैल्यू क्या है अस्सी है। सॉल्व करके आप निकाल लोगे, इसमें क्या है। मैं यहाँ पर था, इस सवाल पे था सबसे पहले। यहाँ पर आप इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कैसे निकालोगे, कोई एक कमोडिटी है, अब आप देखिएगा अगर आपको यहाँ पर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड बच्चे कैलकुलेट करना है, जैसे आपसे सिंपली एक क्वेश्चन पूछ लिया कि आपको एडी बताना है, ईडी बताइए, आप ईडी बताइए, आ, कहाँ से कहाँ से, from point B to D, B to D. तो इसका मतलब साफ है कि आपको सिर्फ बी और डी पर फोकस करना है, point B this one and point D this one. Clear है? तो अब आपके पास में क्या हुआ कि प्राइस और क्वांटिटी लिख लीजिए बेटा, प्राइस आपका आठ से छह और क्वांटिटी आपके पास में क्या है, आपके पास में दो सौ से चार सौ। तो क्या यहाँ पर आप इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड निकाल सकते हैं? क्लियर है? कैसे? Delta Q by delta P into P by Q. Clear है जी? आप पेपर में एक एक चीज लिखना, डेल्टा क्यू कैसे बना, मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, delta Q change in quantity कितना है आपके पास में 200, चेंज इन प्राइस कितना है आपके पास में 2, ओरिजिनल प्राइस कितनी है 8, ओरिजिनल क्वांटिटी कितनी है आपके पास में 200, तो आपके पास में ईडी कितना आया, ईडी आपका 4 आया। मेरी बात समझे? इस 4 का मतलब क्या है? इस 4 का मतलब ये है कि प्राइस में जितना चेंज करोगे डिमांड उससे 4 गुना ज्यादा रिएक्ट करेगा। कई बार सवाल ऐसे दे देगा कि प्राइस में चेंज आने के कंपेटिवली में डिमांड में उसका आधा चेंज आ रहा है, तो मतलब कि प्राइस में जितना चेंज करा डिमांड में आधा का चेंज आया प्राइस की तुलना में, तो जो आधा मतलब 0.5, तो ये आपके पास में ये आपको इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड गिवन है, इसका मतलब ये है। मेरी बात समझे? खैर अभी फिलहाल आप इस सवाल को देखिएगा, यहां से आपने ईडी निकाल लिया, लेकिन इस सवाल में पूछ क्या रहा है आपसे, इस सवाल में पूछ ये रहा है आपसे, इस क्वेश्चन में आपसे पूछ क्या रहा है कि calculate price elasticity of demand for movement from A to D. इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है ए टू डी पर जाकर के आप बताएंगे जरा, ए टू डी। अब ए टू डी के लिए ए टू डी ये आपसे सवाल पूछा जा रहा है, ए टू डी ये नीले वाला कलर का है, मैं थोड़ा व्हाइट कर देता हूं, ए टू डी ये जो व्हाइट कलर में है, इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। क्लियर है? तो और इसमें एक बात और कह रहा है आपसे, calculate price elasticity of demand for a movement from A to D point and from D to A point and midway between them. आपको पता है कि इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में मैंने आपको एक अप्रोच बताया था जहां पर कि आप आगे से पीछे जाएं, पीछे से आगे जाएं, एडी आपकी सेम ही आती है। वो क्या था आपका, डेल्टा क्यू नहीं लेना था आपको, डेल्टा क्यू लेने का डिवाइडेड बाय 2 करना था। याद है आपको पॉइंट जो मैंने आर्क वाला पॉइंट आपको बताया था? इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के मेथड में वीडियो देखिएगा जहां पर हमने डेल्टा क्यू कैसे लिया था, आपको रिमाइंड करवाता हूं। डेल्टा डेल पेन चेंज करना, डेल्टा क्यू क्या लिया था हमने, जो हमारे, हमारे पास में डेल्टा क्यू जो भी हमारे पास में चेंज आ रहा था, Q one minus Q and divided by two, इसी तरीके से ले रहे थे हम डेल्टा क्यू, वो वीडियो देखिएगा आप, तो उससे आपको कैलकुलेट करना है, उस मेथड से कैलकुलेट करना है इस चीज को। क्लियर है? ये शिवानी के डाउट थे जो कि मुझे फोन पे इन्होंने भेजे थे। ए टू बी निकालो जरा, elasticity of demand A to B, sorry A to D है, ए टू डी ये निकालिए जरा।
डन, नॉट डिफाइंड, ठीक है, इन्फिनिटी, बिल्कुल सही। यहां पर आप क्या करोगे, ईडी कैसे निकालोगे आप, ईडी यहां पर बच्चे आप कैसे निकालेंगे कि आपके पास में ए टू, तो आपके पास में, आ, बात करते हैं प्राइस एंड क्वांटिटी की, तो प्राइस आपके पास में नौ से क्या हो गया आपका छः, एंड क्वांटिटी कहाँ से कहाँ पहुंच गया आपका जीरो से लेकर के चार सौ। आप ईडी का फार्मूला अप्लाई करेंगे तो minus delta Q by delta P into P by Q, then ED equals to आपके पास में डेल्टा क्यू क्या है आपका चार सौ एंड डेल्टा पी क्या है तीन और इंटू प्राइस क्या है आपके पास में नौ एंड क्वांटिटी क्या है जीरो। कभी भी डिनोमिनेटर में जीरो आ जाता तो आप भी जानते हैं इसका आंसर नॉट डिफाइंड होगा। क्लियर है? अब आप यहां पर एक काम करें, आप ईडी निकालें D from D to A, जरा ये निकालें। दो तीन सवाल पूछे गए हैं इस पे। पहला सवाल तो आपका ये रहा, सेकंड क्वेश्चन आपका ये रहा, फ्रॉम डी टू ए, इसका मतलब समझ रहे हैं फ्रॉम डी टू ए का मतलब क्या है, पहले आप ट्राई कीजिए इसको।
हेलो हेलो, देखिए मैं दोबारा से बता देता हूं, दोबारा सुन लीजिएगा। हाँ जी, दोबारा सुन लीजिए एक बार। क्या है कि जब भी फ्रॉम डी टू ए अगर आपसे कहेगा तो डी टू ए में आपका मतलब क्या है कि डी टू ए में आपका मतलब यह है कि आपके पास में पहले आपको डी वाले प्राइस क्वांटिटी लेनी है, फिर ए वाली, ठीक है। तो पहले डी वाली प्राइस क्या है 6, और डी वाली आपकी क्वांटिटी कितनी है 400, उसके बाद आपको ए वाली लेनी है, तो ए का प्राइस 9 और 0। तो ईडी निकालेंगे डेल्टा क्यू। डेल्टा क्यू का मतलब क्या होता है कि मात्रा में, क्वांटिटी में कितना चेंज आया। तो 400 में से 0 माइनस करोगे तो 400 का ही चेंज आएगा आपका। क्लियर है, समझे? नहीं तो ऐसे देख लीजिए आप, ED equals to delta Q by delta P into price into price by quantity. अब आप देखेंगे जरा यहां पर ED equals to delta Q, तो डेल्टा क्यू में आपका जो चेंज आया है, तो डेल्टा क्यू में चेंज कितना है आपका, तो 400, क्लियर है। और डेल्टा पी प्राइस में कितना चेंज आया है 3, और into price by quantity, price क्या आपका 6 और क्वांटिटी क्या आपके पास में 400। सॉल्व करेंगे तो यहां पर आपके पास में कितना आया 2, तो ईडी इक्वल्स टू कितना आया बेटा आपका 2। तो दोनों सवाल फर्क है, दोनों को आपको इस तरीके से पेपर लेके चलना है। इसमें एक सवाल ये पूछ लिया गया है आपसे, इसमें आपसे जो सवाल पूछा गया है तीसरा सवाल थोड़ा सा डिफरेंट आपको लगेगा, जो मैं अभी आपको पहले स्टार्टिंग में बता भी रहा था।
थर्ड केस आपसे पूछ रहा है calculate price elasticity of demand midway between A to D. आपसे पूछ रहा है midway between A to B. Midway का मतलब क्या होता है कि जैसे कि आपके पास में आपने फॉर्मूला इसका क्या रहेगा आपके पास में, आ, ED equals to delta Q by two, clear है, delta Q by delta P, तो ये भी एवरेज लेते हैं, क्लियर है, इनटू पी बाय क्यू। तो एक तरीके से आपके पास में ये आपका एवरेज रहता है। इसमें डेल्टा क्यू नहीं लेते, delta Q by two, delta P by two, change लेते हैं हम, क्लियर है। तो डेल्टा क्यू कैसे लेंगे हम, basically Q plus Q one by two average लेते हैं हम क्वांटिटी का। क्वांटिटी का क्या लेते हैं हम, क्वांटिटी का हम एवरेज लेते हैं, क्वांटिटी नहीं लेंगे हम, इसमें कौन सी क्वांटिटी लेंगे। अब एक, एक, एक मेरा प्यारा बेटा पूछ रहा है कि सर लॉन्ग रन में सप्लाई कर्व कैसे बनेगा, ऐसे कैसे बात बनेगी बच्चे। देखिएगा डायरेक्ट फॉर्मूला लगाना है आपको ईडी का, delta Q by delta P into P plus P one, मतलब नई वाला, क्यू प्लस क्यू वन, ये फॉर्मूला लगा दीजिए मिडवे में। क्यों इसके पीछे मैंने बताया, अब अगर आप मेथड ऑफ इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में जाएंगे तो मैंने आपको बताया था कि जब लेफ्ट टू राइट और राइट टू लेफ्ट आते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट ईडी आते हैं। आप देख भी रहे हो वन और टू में दोनों तरफ से सेम ईडी कैसे आए, इसलिए हम उसको मिडवे लेते हैं, मतलब हम एवरेज लेते हैं प्राइस का, ना कि ओरिजिनल प्राइस और न्यू प्राइस में हम उसका एवरेज लेते हैं, क्वांटिटी का भी एवरेज लेते हैं, वो divided by two divided by two इन सबके नीचे आता है, बट वो टू से टू कट जाएगा ना, इसलिए लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आप सीधा ये लिख सकते हो। तो यहाँ पर बस आपके पास में क्या है कि आपके पास में डेल्टा क्यू कितना है, यहाँ पर आप सीधा देख लीजिए। तो डेल्टा क्यू आपके पास में आपके जीरो से लेके चार, तो चार सौ है। डेल्टा पी कितना है आपके पास में, नौ से छह आपका तीन है, और इनटू प्राइस का सम ले लीजिए आप, नौ और छह आपके पास में कितना आ गया पंद्रह, और क्वांटिटी का भी सम ले लीजिए आप यहाँ पर, तो जीरो और चार सौ कितना है आपका चार सौ, तो आपके पास में पांच आया यहाँ पर ईडी मिडवे की जीरो।
क्लियर है जी? तो ईडी माइनस फाइव इसका आंसर है। तो यहाँ पर मैंने कुछ आज numerical पे, numerical के बिंदुओं पर चर्चा कर रहा था, जिसमें कि कुछ एक दो बातें आपको नहीं मिली होंगी, बाकी तो चीजें पुरानी थी। उम्मीद करता हूं आपको समझ में यहाँ पर आया होगा। मैं बात करता हूं अब आपको, आ, मार्केट के बारे में, ध्यान से सुनिएगा। मार्केट में आप मुझसे एक मार्केट के बारे में बार-बार जिक्र कर रहे हैं। मैं आपको सबसे पहले बता दूं, मार्केट को मैंने बेसिकली दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक परफेक्ट कंपटीशन मार्केट जिसके ऊपर आपका सिलेबस में है, और एक मैंने अदर मार्केट, चाहे आप वो मोनोपोलिस्टिक की बात कर रहे हो, चाहे वो कॉम्पिटिटिव की बात कर रहे हो, चाहे आप ओलिगोपोली की बात कर रहे हैं, चाहे आप मोनोपोली की बात कर रहे हैं, वो सभी को मैंने अदर मार्केट कहा था। ठीक है, उसका मैं एक प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम का डायग्राम बना चुका हूं, जो कि आपका ए आर एंड एम आर आपका नीचे डिक्लाइन जा रहा था अदर मार्केट में। ओलिगोपोली क्या होता है? सबसे पहले आप परफेक्ट कंपटीशन समझते हैं किसे कहते हैं। मोटे मोटे पॉइंट देख लीजिएगा। परफेक्ट कंपटीशन में large number of buyer and seller होते हैं। परफेक्ट कंपटीशन में होमोजीनियस प्रोडक्ट होने की वजह से प्राइस भी सिमिलर होता है और एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट भी नहीं होता है, क्योंकि सबके पास में वही चीज है और उसी प्राइस में सारे बेच रहे हैं, तो मैं एडवर्टाइज कर करके अपने कंज्यूमर को अपनी तरफ से मैं अट्रैक्ट कर ही नहीं सकता ना, जिसके घर के जो नियर बाय हैं वही लेगा। एग्जाम्पल के लिए पेप्सी, पेप्सी क्या है, एक इसके large number of buyer है, लार्ज नंबर ऑफ सप्लायर है और होमोजीनियस है, जहां भी जाके पियोगे same ही taste, same ही कलर, सेम ही वेट नजर आएगा। तो इस पर एडवर्टाइजमेंट करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि अगर आप एडवर्टाइजमेंट कर भी लेंगे तो दूर कस्टमर को मतलब अट्रैक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसके घर के पास में सेम चीज उसी रेट पे ही मिल रहा है, तो आपके पास में क्यों आएगा। क्लियर है? कंज्यूमर को पहले से पूरा नॉलेज होता है यहाँ के प्रोडक्ट के बारे में, और आपका फ्री एंट्री फ्री एग्जिट होता है, लॉन्ग रन में आप नॉर्मल प्रॉफिट कमाते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की, या कॉम्पिटिटिव मार्केट भी बोलते हैं उसको हम, यहां पर भी large number of buyer and supplier होता है, बट कैसे डिफरेंट हो जाता है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट से, क्योंकि यहां पर प्रोडक्ट डिफरेंशिएट होता है। जैसे कि आप यहां पर देखें, रेस्टोरेंट की मैं बात कर रहा हूं, किसकी, रेस्टोरेंट होटल्स की अगर मैं बात कर रहा हूं। एक बच्चा पूछ रहा है law of equi marginal utility के क्वेश्चन। सर कल के पेपर में मैंने सॉल्व करा था ना आपका, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहां होगा, याद है आपको? कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहां पर होगा, वही क्वेश्चन, वही कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के बारे में पूछ सकता है आपको, वो वैसे ही होगा जो मैंने कल की क्लास में सॉल्व आपसे डिस्कस किया है। हाँ, तो फिर कम्युनिटी मार्केट कौन सी मार्केट होती है जो हमने पढ़ा है, यहाँ पे large number of buyer and supplier होते हैं, बट परफेक्ट कंपटीशन के कंपेरेटिवली कम होते हैं, पहली बात तो ये। दूसरी बात क्या है कि यहाँ पर सबको अपना नया नया ब्रांड बनाते हैं। यहाँ पर लाइक आप रेस्टोरेंट का खाना देख लीजिएगा, छोले भटूरे सारे ही बेच रहे हैं, लेकिन सबकी क्वालिटी, सबका टेस्ट, सबका रेट सब अलग अलग है। तो यहाँ पर प्रोडक्ट डिफरेंशिएट होता है।
क्लियर है? और यहाँ पर प्रोडक्ट डिफरेंशिएट होने की वजह से फिर लोग एडवर्टाइजमेंट भी करने लग जाते हैं, क्योंकि उसका प्रोडक्ट उसके प्रोडक्ट से अलग है, इसलिए छोले कुलचे पे लिखा मिलेगा आपको पेंट से राकेश के छोले कुलचे। आपको कभी ये नहीं देखने को मिलेगा राकेश की पेप्सी, पेप्सी राकेश की पेप्सी क्या होता है, वो सब जगह वही पेप्सी है। तो यहाँ पर ब्रांड अलग होता है, इसी वजह से क्या आपको देखने को मिलेगा कि प्रोडक्ट वहां पर डिफरेंशिएट देखने को मिलेगा। तो एक बड़ा कारण जिससे कि perfect competition and competitive market, मतलब कि मोनोपोलिस्टिक मार्केट जो परफेक्ट कंपटीशन से अलग हो जाता है, उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन क्या है डिफरेंशिएट का, कि यहाँ वहां पर प्रोडक्ट होमोजीनियस होता है, यहाँ पर जो है प्रोडक्ट हेट्रोजीनियस होता है, यहाँ पर जो प्रोडक्ट है वो आपका डिफरेंशिएट होता है, जिसकी वजह से प्राइस जो है कहीं ना कहीं कंट्रोल कर पाती है। जो जितना अच्छा ब्रांड बना लेगी प्राइस को कंट्रोल भी कर पाएगी। यहाँ पर कंज्यूमर को परफेक्ट नॉलेज नहीं होती है, कंज्यूमर को मेन्यू देखना पड़ता है, क्योंकि हर कोई अपने हिसाब से अपनी क्वालिटी के हिसाब से प्राइस डिसाइड कर पा रहा है। यहां पर एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट होगी, यहां पर एडवर्टाइजमेंट लोग करते हैं। क्लियर है? तो ये कुछ फीचर है जो वहां पर एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट नहीं थी, यहां पर है। वहां पर प्रोडक्ट होमोजीनियस था, यहां पर आपका जो है हेट्रोजीनियस है, यहां पर डिफरेंशिएट प्रोडक्ट है। वहां पर प्राइस कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, यहाँ पर जो है सप्लायर एक टाइम पे प्राइस को कंट्रोल कर सकता है। ये कुछ चीजें जो बातें जो कि अलग है। ओलिगोपोली मार्केट क्या होती है? ओलिगोपोली मार्केट वो मार्केट होती है जहां पर कुछ फ्यू फर्म्स हैं, लाइक पांच सात फर्म्स हैं, और उसने क्या कर रखा है, पूरा मार्केट को कैप्चर कर रखा है। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं जरा, आप मुझे आ, मोबाइल, आप मुझे जो है आ, रिचार्ज जो सिम है उसके मुझे नाम बताइए कंपनी के कौन कौन से हैं। आप बोलोगे जियो, आप बोलोगे एयरटेल, आप बोलोगे वोडाफोन, दो तीन ही। पहले तो बीस, दस, पंद्रह, बीस आ गए थे बीच में, एयरसेल वेयरसेल सब चल रहे थे, मतलब अभी आप तीन ही बता पाओगे। तो फ्यू फर्म्स मतलब कि दो से दो या दो से अधिक और दस से कम फ्यू फर्म्स होती है और वही पूरे मार्केट को कंट्रोल करती है, पूरे मार्केट डिमांड को वही कैप्चर करती है। इस तरीके के मार्केट को हम बोलते हैं ओलिगोपोली मार्केट, अल्पाधिकार बाजार। अल्प अधिकार बाजार, कुछ लोगों का, अल्प लोगों का अधिकार होता है पूरे बाजार पर। क्लियर है? यहां पर आपको देखने को चीजें मिलेंगी कि यहां पर आप अल्पाधिकार में आपका प्राइस कंपटीशन नहीं होता है। यहां पर आप देखेंगे यहां पर क्वालिटी मैटर करती है, प्राइस मैटर नहीं करती है। अब राकेश की बाइक आ जाए तो आप खरीदोगे ही नहीं, खरीदोगे? बोलेगा दोस्त मजाक बनाएंगे, उस पर आगे लिखा हो राकेश की बाइक, टंकी पे लिखा हो राकेश की बाइक, बाइक आप लोगे? आप इन ओलिगोपोली मार्केट में आप ब्रांड के पीछे जाते हैं क्योंकि यहां पर क्वालिटी मैटर करता है। आप फोन ले लोगे, दीपक का फोन, फोन में ब्रांडिंग करके दीपक, आप दीपक चला रहे हो, आपके दोस्त यार सब हंस हंस करके शहीद हो जाएंगे अगर उस पर ब्रांड देख लिया, दीपक ब्रांड, दीपक, पंकज, मैं कोई भी हो, कोई भी नाम हो, मतलब वो चीज आप कोई भी, मैं दीपक पंकज, मतलब ये नहीं कि दीपक पंकज नाम खराब है, बहुत अच्छा नाम है दीपक पंकज, मेरा कहने का मतलब है जो चीज पहले सुना नहीं है लोगों ने, अगर उसको देखेंगे तो लोगों को लिए लगेगा यार नकली या डुप्लीकेट लेके चल रहा है। तो कहीं ना कहीं यहां पर क्या है आपके पास में, सतेंद्र कह रहे हैं कि सर वाटर पैराडॉक्स समझा दो, यूटिलिटी में जाइएगा, लास्ट क्लास में जाइएगा, वाटर पैराडॉक्स समझाया हुआ है। बेटा जब मैंने इतना अच्छे तरीके से पढ़ा दिया है तो उससे अभी तो जल्दबाजी में पढ़ाऊंगा, वो तो मैंने ठहराव होकर के मैंने पढ़ाया, और वीडियो की स्पीड बढ़ा करके देखिएगा। हाँ जी, तो यहां पर क्या होता है कि यहाँ पर प्राइस कंपटीशन नहीं होता है। आज के टाइम पे ऐसा नहीं है कि एप्पल सबसे सस्ता है, इससे सबसे ज्यादा बिक रहा है। यहाँ पर क्वालिटी का कंपटीशन होता है, जिसकी क्वालिटी अच्छी होगी वो सबसे ज्यादा बिकेगा। और यहाँ पर डिपेंडेंसी भी देखने को मिलती है फर्म की, कि देखेंगे ना अगर आप कि एक ऑटो, जैसे कोई ऑटोमोबाइल लीजिए, दो तीन हैं आपके पास में, एक आपके पास में हीरो हो गया, एक आपके पास में बजाज हो गया, ठीक है, और दो तीन हैं आपके पास में ऑटो सेक्टर है, ठीक है ना, मारुति सुजुकी होगी, तीन चार है। अगर एक का प्राइस बढ़ता है ना तो देखेंगे मार्केट के अंदर फिर सारे अपने प्राइस बढ़ाने लग जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक के मामले में देख लीजिएगा, एक का प्राइस बढ़ गया एसी का, तो सारे एसी के प्राइस बढ़ेंगे। एक इंडिकेट देता है कि भैया मैं बढ़ा रहा हूं, क्योंकि देखो मेरी बात समझो, मान लो कि, आ, मान लो कि तीन ही तीन कोचिंग वाले जो पूरे भारत को पढ़ा रहे हैं, वो तीन कोचिंग वाले आपस में मिलकर प्राइस को साथ में बढ़ा दें, तो फिर कंज्यूम, जो कंज्यूमर है या फिर जो स्टूडेंट्स हैं वो बेचारे उनको मजबूरन अफोर्ड, मजबूरन पे करना ही पड़ेगा, उनके पास कोई रास्ता नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि ये आपस में मिलकर के प्राइस को ये इंक्रीज करते हैं। भारत में ये इलीगल है कि इस तरीके की मीटिंग से एक ओलिगोपोली मार्केट फर्म प्राइस को जो है वो हाइप नहीं कर सकती है, वो बढ़ा नहीं सकती है। लेकिन ये फिर खुल करके नहीं करते हैं, ये इशारे में करते हैं। एक अपना जो एक लीडर होता है, एक फर्म इसमें लीडर मिलेगा आपको, बाकी उसके पीछे चल रहेंगे। मोबाइल में एप्पल लीडर है, बाकी उसके पीछे पीछे चलते हैं। एक ने प्राइस बढ़ाया, बाकी पीछे सब समझ जाते हैं इशारा क्या है, सब ने प्राइस को बढ़ाना शुरू कर देते हैं। कंज्यूमर जाएगा कहाँ, चार पांच ब्रांड ही तो इसको पूरा मार्केट में कैप्चर है। डिपेंडेंसी होती है, एक एप्पल ने कुछ नया फीचर लेकर के आ गया, वो अब सैमसंग भी वो फीचर को अगले महीने तक लॉन्च कर देगा। मोबाइल में आप देखिए कोई नई फीचर आ गया, सारे उसको लेके बैठ जाएंगे। तो इसमें क्या रहता है, इसमें जो है डिपेंडेंसी भी रहती है। एक फर्म कुछ नई चीज लेकर के आई, बाइक में एक पल्सर लेकर के आई, तो सारे के सबने अपना कहीं ना कहीं उस तरीके का जो है पिकअप पे ध्यान दिया, स्पीड पे ध्यान दिया बाइक के अंदर। तो कोई ऐसी चीजों के अंदर अगर आप कोई एक चीज में कुछ नया लेकर, आप देखिएगा जियो लेकर के आई, क्या फ्री नेटवर्क पहले, अब ये जो पहले एक एक जीबी के तीन तीन सौ रुपए ले रहे थे हम गरीबों से, जिसमें कि ऑनलाइन क्लास का मतलब था नहीं पहले। अब ये बताइएगा, ऑनलाइन क्लास अगर मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, एक घंटे की क्लास पढ़ा रहा हूँ, एक घंटा अगर आपने मेरी वीडियो देख लिया तो आपका तीन सौ चार सौ रुपये चलेगा उस एक घंटे में।
तो आप क्यों ऑनलाइन क्लासेस को देखोगे? उससे अच्छा तो आपके लिए ऑफलाइन है। तो ऑनलाइन क्लासेस में जो क्रांति लाने वाला सबसे बड़ा रोल रहा है मुकेश अंबानी का, जिसने कि इंटरनेट को सस्ता कराए, जिससे कि आप जो है अपने उसमें आप क्लासेस को आप देख सकते हो, गांव दराज में, दूर दराज में इन चीजों को जो है सस्ता कराए। लेकिन बाकी देख लो आप एयरटेल वाले जिनको पहले तीन सौ रुपये लग रहा था घाटा हो रहा है, तीन सौ रुपये बहुत कम है, पांच सौ लेना चाहिए, अब ये फ्री में देने लग रहे हैं। तो यहां पर डिपेंडेंसी आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है जी, समझ में आपको आया? तो ये आपके पास में ओलिगोपोली मार्केट में कुछ फ्यू फर्म्स होती हैं, डिपेंडेंसी रहती हैं, और यहाँ पर प्राइस कंपटीशन नहीं होता, यहाँ पर क्वालिटी बेस्ड कंपटीशन होता है। लेकिन बता रहा हूं मैं आपको, ओलिगोपोली मार्केट के अंदर एंट्री एंड एग्जिट जो है वो अलाउ है, लेकिन बहुत डिफिकल्ट है। अगर आप अपने ब्रांड का कोई अगर आप सिम लॉन्च करते हो तो क्या आपको एक पेप्सी बेचने के बराबर है क्या वो? पेप्सी में तो चार बोतल पेप्सी लिया पचास रुपए में आपने लेके कहीं कट्टा बिछा के शुरू हो गए। क्या ओलिगोपोली मार्केट में एक सिम कार्ड, एक मोबाइल फोन, एक ब्रांड ऐसी लॉन्च कर दोगे आप? उसके लिए कितना बड़ा आपका मार्केट चाहिए, कितने बड़े आपके सर्विस सेंटर चाहिए पूरे भारत, ऑल ओवर भारत में, कितना हैवी इन्वेस्टमेंट कैपिटल की नीड है। तो यहाँ पर एंट्री बड़ा मुश्किल है, बहुत कैपिटल की नीड होती है और एग्जिट भी डिफिकल्ट है। क्लियर है जी? और एक होता है मोनोपोली। मोनोपोली में भैया जहां मनमानी चलती है, मनमानी वहीं चलेगी जहां पर सिंगल सेलर हो। जैसे देखते हैं मूवी, मूवी में गए ना, देखते रहते हैं। कौन कौन अभी तक जो थिएटर में नहीं गया है बच्चे? आपके जो छह महीने तैयारी को मिलते हैं ना सेमेस्टर में, उसमें से पांच महीने तो इसी में जाते हैं। मेरा, मेरा मानना है कि हमारे भारत में जो टैलेंट है ना, वो टैलेंट कहीं भी नहीं है, पूरी दुनिया में वो टैलेंट नहीं है। जो बुद्धि हमारे भारत के पास है वो कहीं पे भी नहीं है। कहां मिलेगा ये टैलेंट? कल आपका पेपर तीन बजे से है और कल सुबह आप छह बजे से स्टार्ट हो जाओगे और तीन बजे तक पूरा सिलेबस कवर कर लोगे। बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होंगे। ऐसी शक्ति, ऐसा अद्भुत चमत्कार ये बहुत मतलब बाकी देशों में नहीं देखने को मिलता है। और सिर्फ कोशिश ही नहीं करेगा, एक तो देखिएगा वो कितना पॉजिटिव है बच्चे को, देखिएगा वो हार नहीं मानने वाला बच्चा है। बड़े से बड़े धुरंधर अमेरिका, इंग्लैंड वो दुरुस्त हो जाएंगे, वो उन वहां का कोई भी हो, खुद आइंस्टाइन भी गिव अप कर देगा इस स्थिति में कि भैया चार घंटे में दस चैप्टर को पढ़ना और हर चैप्टर में बड़े बड़े क्वेश्चंस को पढ़ना, वो भी गिव अप करेगा। लेकिन मेरे यहाँ का एक आम भारतीय बच्चा भी इसको अंजाम देता है, और सिर्फ अंजाम ही देता है, वो अपना झंडा गाड़ करके आता है, वो पास होकर के आता है।
ये देखिए, यही तो कमाल है। तो आप अपने पर पूरा भरोसा रखिएगा, आपके साथ ही संगत बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने इस चमत्कार को अंजाम दिया है। एसएससी में अगर आपके 33% भी है तब भी आप एग्जाम में बैठ सकते हैं। एसएससी वाले ये कहते हैं कि जो तुम कॉलेज से पास होकर के आ रहे हो, जो तुम स्कूल से पास होकर के आ रहे हो, हमें पता है तुम कैसे पास होकर आए हो, तुम्हें कुछ नहीं आता है। ये एसएससी कहती है। मैं अपना पेपर दोबारा से लूंगा। एसएससी अपना पेपर लेती है मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके का। इंग्लिश चेक करती है, ग्रामर चेक करती है, मैथ्स चेक करती है, सब कुछ मैथ्स में चेक करती है, रीजनिंग चेक करती है, सोचने की शक्ति चेक करती है और थोड़ी सी आपकी जनरल नॉलेज भी चेक करती है। उसमें 33% वाला बच्चा अगर परफॉर्म कर रहा है तो नौकरी उसको मिलेगी, 100% वाला बच्चा उस पेपर में फेल हो गया उसको नौकरी नहीं मिलेगी। तो बस आपके पास में आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, चाहे बॉर्डर पे पास हो रहा हो, उसके मार्क्स का कोई लेना देना किसी सरकारी नौकरी में नहीं रहता है, ना ग्रेजुएशन के परसेंटेज का कोई लेना देना रहता है सरकारी नौकरी में, लेकिन प्रोफेशनल कोर्सेज के अंदर रहता है, ये ध्यान रखिएगा। कल क्लासेस नहीं लूंगा, जिसको ज्यादा कोई प्रॉब्लम होगी वो जो है काजल के थ्रू जो है मैसेज वगैरह करके आप पूछ लेना। लास्ट दिन में एक दो घंटा नहीं आपका वीडियो में लेना चाहता हूं, आप अपने सेल्फ स्टडी करें। कल की वीडियो में देखिएगा Ekta Singh long run supply curve कैसे बनेगा। तो मोनोपोली में जैसे कि आप थिएटर में जाते हैं और थिएटर में जाकर करके वहां देखते हैं मनमानी चल रही है, जिसको आप कहते हैं नॉर्मली घर में फुल्ले कहते हैं, वहां जाके पॉपकॉर्न बोलने लग जाते हो, पॉपकॉर्न पॉपकॉर्न। घर में बेचारा गली वाला दो दो पांच पांच रुपए में वो इतने सारे फुल्ले वो आवाज मारता रहता है, उससे कोई नहीं लेता है। वहां पॉपकॉर्न बोल करके तीन तीन सौ रुपए में खरीदते हो। वो क्या हो रहा है? वो पांच रुपए की चीज तीन सौ में कैसे बिक रही है? मनमानी चल रही है उनकी। क्यों मनमानी चल रही है? किसी और से वहां पर ले नहीं सकते, कोई दुकान वाला घुस नहीं सकता है। फिर आपके मन में आइडिया हो यार ये तो सही है, सही कमाई हो रही है, कल के दिन मैं भी पॉपकॉर्न बिछा के बैठ जाऊंगा। नहीं, आपको अलाउ नहीं करेंगे, परमिट नहीं है। तो ऐसे मार्केट जहां पर सिंगल सप्लायर है, लार्ज नंबर ऑफ कंज्यूमर है, और वहां पर परमिशन जो है वो आपका बैरियर है, मतलब कि एंट्री बैरियर है, क्लियर है, और एग्जिट भी आप ऐसे इतनी इजीली नहीं कर सकते हो वहां से, क्लियर है, नहीं तो आ सकते हो नहीं जा सकते हो। तो इस तरीके की जो मार्केट को हम मोनोपोली मार्केट कहते हैं, क्लियर है। यहां पर सप्लायर का प्राइस पर कंट्रोल रहता है। एग्जाम्पल के लिए इंडियन रेलवे। दीपिका, आपने मुझसे जो पूछा है, हाँ, मोनो, मोनोपोलिस्टिक में तो लार्ज नंबर ऑफ सप्लायर होते हैं, बट मोनोपोली में आपका सिंगल सप्लायर होता है। मोनोपोलिस्टिक में प्राइस कंट्रोल नहीं होता है, बट मोनोपोली में प्राइस कंट्रोल होता है, वो अपनी मर्जी से प्राइस को घटा बढ़ा सकता है।
क्लियर है जी, समझे? तो ये कुछ मार्केट के फीचर है, इसके मैं आपकी पीडीएफ आपको दे दूंगा टेलीग्राम पर, आप या अपने ऐप पर दूंगा, मैं टेलीग्राम पे नहीं ऐप पर दूंगा। मोनोपोली में आप इंडियन रेलवे का एग्जांपल लिख सकते हैं, इंडियन रेलवे का, क्योंकि रेलवे कोई और नहीं चला सकता है, वो भारत सरकार ही चला रही है। और मैं ये नहीं कह रहा किसी की क्षमता नहीं है, हाँ आज के टाइम में अडानी अंबानी की क्षमता चला सके, लेकिन वो एंट्री बैरियर है, प्रतिबंधित है। और ऐसे नहीं कि भारत सरकार का मन हुआ और रातों रात उसने रेलवे बंद कर दिया, कल से रेलवे नहीं चलाएंगे, उनको चलाना पड़ेगा, एग्जिट नहीं हो सकती जब तक कोई सब्स्टिट्यूट उसका ना आ जाए। डाउट ले लो बेटा, अट्ठाईस तारीख से क्या कर रहा हूं मैं, अट्ठाईस से लेकर के और आज नौ तारीख होगी, डाउट ही तो ले रहा हूं मैं, तेरह दिन लगातार। दीपिका क्या पूछे सर, हैंड रेज। हाँ जी दीपिका जरा बोलिए कहाँ है। हाँ जी सचिन बोलिए। हाँ जी सचिन बोलिए। हाँ जी दीपिका बोलो। हाँ जी अंजलि बोलिए। देखिए बारह बज गए, दस की क्लास सवा दस स्टार्ट कर करके। हाँ जी अंजलि नहीं बोल रहे हैं। दीपिका बोलिए। देखिए बच्चे कुछ बोल नहीं रहे, सिर्फ हैंड रेज कर रहे हैं, जबकि परमिशन दी हुई है मैंने। और एक आवाज भी आई है यहाँ पे मेरे पास में, बट कुछ आप देखिएगा, आप जाइए स्टडी कीजिए, डायरेक्ट आप जो है कोई क्वेश्चन वीडियो नहीं मिल रही, वीडियो के थ्रू पढ़ें आप, और काजल से आप कांटेक्ट करें, वीडियो कौन सी कहाँ पे मिलेगी वो आपको गाइड कर देगी, ठीक है ना।
अब जिसको भी है प्रॉब्लम वगैरह वो अपनी प्रॉब्लम को टीम को सेंड करें, मैं बै-, बैठता हूँ और एक एक इंडिविजुअल लेवल पे प्रॉब्लम देखता हूँ किसकी क्या सॉल्यूशन है। कोई डिफरेंट प्रॉब्लम आएगी तो उसको मैं लूंगा, सिमिलर चीज़ें आएंगी मैं वीडियो आपको रेफर कर दूंगा, ठीक है। मैंने पाँच सात परमिशन दी है अभी हैंड रेज की, उसमें से किसी ने कुछ नहीं कहा, घर में से दूसरी दूसरी आवाज़ें आवाज़ें आ रही हैं। चलिए अपनी स्टडी कीजिए। Thank you ji, thank you so much. कल आप अपने डाउट्स पूछिए, जो क्वेश्चन रिपीट होंगे उसको मैं आपको वीडियो का रेफरेंस दूंगा, ठीक है। और जो चीज़ें आपके डिफरेंट और नहीं होंगी उसका मैं आपको सॉल्यूशन दूंगा। दो दिन ये है। कासिम कह रहे हैं सर कोई और इंपॉर्टेंट शायद नंबर है मेरे आपके पास, आप पूछ लीजिएगा। तो सारे बच्चों को वेट करवाने का मतलब नहीं है ना। अब बच-, अब डाउट क्या है, डाउट है एक बच्चे का तो उसमें बाकी बीस बच्चे वेट करेंगे, वीडियो लंबी होगी। और आपके शिवानी डाउट्स जो थे न्यूमेरिकल्स मैंने ले लिए हैं आपके, देखिएगा ये आपने मुझसे पूछा था तो मुझे जिससे numerical पढ़ाना था मुझे उसी दिन बताना था, तो मैंने उसको उसी दिन बताया है। आपने मुझसे ये पूछा था तो जिसने मुझे numerical करवाना था मुझे उसी दिन बताना था, इसलिए मैंने उस टाइम आपका रिप्लाई ना कर करके मैंने अभी आपका रिप्लाई करा है। ठीक है जी, ये सेशन आपके साथ में बहुत अच्छा रहा, शानदार रहा, आप लोगों ने बहुत प्यार दिया और मेरी कोशिश पूरी रही कि मैं आपको जो है बेहतर से बेहतर समझा पाऊं। समय कम था, समय कम था तो हमें थोड़ा सा कोशिश हमें इंपॉर्टेंट पे ज़्यादा रखना था कि आपके पेपर अटेम्प्ट हो जाए। कल का पेपर मेरा फीडबैक देगा, मेरा फीडबैक आज मैं आपसे नहीं लूंगा। कल आपका पेपर कैसा आता है, आप उसमें क्या कर पाए ये नहीं कर पाए, ये आपके ऊपर है। लेकिन जो मैंने पढ़ाया वो आया या नहीं आया ये मेरे ऊपर है। जो मैंने पढ़ाया वो आपके पेपर में आया, जो इंपॉर्टेंट लगाया उसमें से आपके पेपर में आया तो मेरा फीडबैक मैं समझूंगा कि वो ठीक है। अगर वो नहीं आया तो खैर ऐसा होगा नहीं, इसके बारे में कल्पना भी मत करना। जो आपको बताए गए हैं आप इन्हीं की तैयारी कीजिए और आपके पेपर आपका जो है कल अच्छा जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि बहुत बेहतरीन तरीके से आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। कोशिश करेंगे फिर अगले पड़ाव पे, अगले मोड़ पर फिर हम आपके साथ में मिलेंगे मैक्रो के सेशन में। और मैक्रो का सेशन सिर्फ पेपर के पर्सपेक्टिव से नहीं पढ़ेंगे, छह महीने पहले इसलिए स्टार्ट कर रहा हूं मैं, वो नॉलेज के पर्सपेक्टिव से यूज करेंगे क्योंकि इकोनॉमिक्स का यूज मैक्रो में ही होता है और मैक्रो बड़ा प्रैक्टिकल है जो कि देश को आगे बढ़ाने में काम आता है। तो मैक्रो में हमें बैंक के बारे में, बारे में पढ़ना है, हमें जो है C R R, S L R के बारे में पढ़ना है, हमें इन्फ्लेशन के बारे में पढ़ना है, हमें नेशनल इनकम के बारे में पढ़ना है, हमें इन्वेस्टमेंट के बारे में पढ़ना है, हमें बैलेंस ऑफ पेमेंट के बारे में पढ़ना है, हमें फॉरेन एक्सचेंज रेट के बारे में पढ़ना है। वहाँ पे हमें, हमें ये हमें मैक्रो में समझना होगा कि कैसे एक, एक डॉलर अस्सी रुपए का है। हमें मैक्रो में बहुत कुछ ऐसी बातें हैं जो चर्चा में मैक्रो के अंदर आएंगी। मैक्रो के अंदर हमें मनी के बारे में पढ़ना है, मैक्रो में हमें बहुत चीजें पढ़नी है और बहुत सारी नई चीजें जो है हम उसके अंदर, उसके अंदर एडवांस लेवल पे देखेंगे, जो कि आपने पहले कभी इसके बारे में सुना भी नहीं था। अलग लेवल के numerical आप देखेंगे मैक्रो के सेशन में। बड़ा बहुत जो माइक्रो का आपका सिलेबस था उसको आप चार से गुणा कर दीजिए, उतना मैक्रो का सिलेबस है, ठीक है। वो आपका तीन महीने में नहीं हो सकता, वो चार महीने में ही होगा। क्लियर है? डेरिवेशन डिमांड कर्व आप मैसेज कीजिए, मैं आपको वीडियो का जो है रेफरेंस दे रहा हूं। Mega thank you Akshay ji, thank you so much Elina, Deepika ji thank you ji, thank you so much. Anjali Sagar thank you ji, thank you, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। बस मेरी बात को अगर आप मानते हैं तो बस यही मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि जो इस बार लास्ट लास्ट मोमेंट में बच्चे ज्वाइन करने की वजह से उनको प्रॉब्लम आ रही है, ये प्रॉब्लम मैं मैक्रो में बिल्कुल भी नहीं देखना चाहता हूं। आप शुरू से मेरे साथ जुड़े रहें, लास्ट में भी आपने कोर्स लेना है, स्टार्टिंग में भी आपने कोर्स लेना है, सेम चीज आपने पे करना है, तो स्टार्टिंग से पढ़ेंगे, बेटर पढ़ेंगे आप, ठीक है। इतना प्रेशर आज है वो आपको नेक्स्ट सेमेस्टर में नहीं हो और अगला सेमेस्टर आपका स्पॉइल ना हो जाए एक पेपर की वजह से, ठीक है जी। मिलते हैं जी, ठीक है जी, thank you ji, thank you so much.